हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Gautam और आप देख रहे हैं Education Campus. मैं आशा करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे, खुश होंगे। इसी विश्वास के साथ मैं पुनः आप लोगों के सामने एक नए टॉपिक के साथ आ चुका हूं। मैं आज आप लोगों को पढ़ाऊंगा Past Perfect Continuous Progressive या Imperfect Tense, जिसको हिंदी में पूर्ण अपूर्ण भूतकाल कहा जाता है। जी हाँ दोस्तों, Past Perfect Continuous और Progressive और Imperfect Tense इन English. अब सबसे पहले इसका डिफिनीशन है, इसके डिफिनीशन को देखते हैं। It is used to depict an action that started at some time in the past and continued until a specific time in the past. मतलब it is used to depict an action, मतलब एक काम या किसी काम को डिपिक्ट करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है, उसके बारे में बताने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। डैट की started at some time in the past, मतलब Past Tense में, भूतकाल में वह काम स्टार्ट हुआ, भूतकाल में किसी समय वह काम स्टार्ट हुआ, परंतु and continued until a specific time in the past, और Past Tense में किसी खास समय तक वह काम चलता रहा, किसी स्पेसिफिक टाइम तक वह काम कंटिन्यू रहा। तो इस तरह के जो एक्टिविटी होते हैं, इस तरह के जो टेंस होते हैं, उसको रखा जाता है Past Perfect Continuous Tense में। आगे बढ़ते हैं एग्जाम्पल्स के तरफ। इसका एग्जाम्पल है I had been reading this story book since five P M, मतलब मैं इस कहानी के पुस्तक को पाँच बजे से पढ़ता आ रहा था। तो यह इसका पहला एग्जाम्पल है। दूसरा एग्जाम्पल है she had been cooking food for two hours, वह दो घंटों से खाना बनाती आ रही थी। तो ये दो हमने इसका एग्जाम्पल लिया। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। How to recognise in the sentences of Hindi, मतलब हिंदी के सेंटेंस को कैसे पहचानेंगे कि वह sentence Past Perfect Continuous Tense का है या नहीं है। तो उसको पहचानेंगे हम लोग इस तरह से, जिस हिंदी वाक्य के मुख्य क्रिया के अंत में क्या-क्या रहे, ता रहा था, ती रही थी, ते रहे थे, ती रही थी, रहा था, रही थी, रहे थे इत्यादि रहता है, तो हम लोग आसानी से रिकॉग्नाइज करेंगे कि यह जो सेंटेंस है वह हिंदी का Past Perfect Continuous Tense या पूर्ण अपूर्ण भूतकाल का सेंटेंस है।
अब हम इसके स्ट्रक्चर की तरफ बढ़ते हैं। तो सबसे पहला इसमें हमने इसका स्ट्रक्चर लिया है अफर्मेटिव सेंटेंस का। तो अफर्मेटिव सेंटेंस में इसका क्या स्ट्रक्चर होता है उसको देखते हैं। Subject plus had plus been plus V four, मतलब V one plus I N G, verb का जो पहला फॉर्म होता है उसमें I N G जोड़कर वी फोर बनाया जाता है। उसके बाद ऑब्जेक्ट या कॉम्प्लीमेंट, उसके बाद since oblique for plus time indicator word plus extra. ये जो ऑब्जेक्ट या कॉम्प्लीमेंट है इसको टाइम इंडिकेटर वर्ड के बाद भी प्लेस कर सकते हैं और टाइम इंडिकेटर वर्ड के पहले भी प्लेस कर सकते हैं, तो यह अपने सुविधा अनुसार हम इसका यूज करेंगे। अब इसका एग्जाम्पल है, Ram had been playing since morning. Ram सुबह से खेलता आ रहा था या राम सुबह से खेल रहा था। दूसरा है, they had been running for one hour. वे एक घंटा से दौड़ता, दौड़ते आ रहे थे या वे एक घंटा से दौड़ रहे थे। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, इसके निगेटिव सेंटेंस को देखते हैं। निगेटिव सेंटेंस का स्ट्रक्चर क्या होता है तो उसको देखते हैं। निगेटिव सेंटेंस का स्ट्रक्चर होता है subject plus had plus not plus been plus V four plus object या complement plus since oblique for plus time indicator word plus extra. इसमें एक नया वर्ड जुड़ गया है नॉट. नॉट के इंक्लूड होने के बाद यह जो अफर्मेटिव सेंटेंस था वह निगेटिव में कन्वर्ट हो चुका है। अब हम लोग इसमें नॉट जोड़कर इसको अफर्मेटिव से निगेटिव बना लिए हैं। यह निगेटिव का स्ट्रक्चर है। अब इसके एग्जाम्पल को देखते हैं। Ram had not been playing since morning. Ram सुबह से खेलता नहीं आ रहा था या राम सुबह से नहीं खेल रहा था। They had not been running for an hour. वे एक घंटा से नहीं दौड़ते आ रहे थे या वे एक घंटा से नहीं दौड़ रहे थे। अब आगे बढ़ते हैं इंट्रोगेटिव सेंटेंस की तरफ। इंट्रोगेटिव सेंटेंस का जो पहला पार्ट है वह है यस नो क्वेश्चन। तो देखते हैं यस नो क्वेश्चन में इसका स्ट्रक्चर क्या है। यस नो क्वेश्चन में इसका स्ट्रक्चर है had plus subject plus not plus been plus V four plus object या complement plus since oblique for plus time indicator word plus extra और लास्ट में जो है question mark, sign of interrogation या नॉट ऑफ इंट्रोगेशन, इसका यूज हुआ है। अब इसके एग्जाम्पल को देखते हैं। Had Ram not been playing since morning, क्या राम सुबह से नहीं खेल रहा था? तो यस नो क्वेश्चन कहने का मतलब ही होता है कि ऐसा क्वेश्चन या ऐसा प्रश्न जिसका आंसर यस और नो में पॉसिबल हो जाता है। तो यहाँ हम लोग क्लियरली देख रहे हैं क्या राम सुबह से खेलता आ रहा था, तो यहाँ अगर खेलता आ रहा था तो यस, नहीं तो नो। दूसरा एग्जाम्पल है Had they not been running for one hour, क्या वे एक घंटा से नहीं दौड़ते आ रहे थे? तो अगर एक घंटा से नहीं दौड़ते आ रहे थे तो इस क्वेश्चन का भी आंसर यस और नो में पॉसिबल है। अब आगे बढ़ते हैं, इंट्रोगेटिव सेंटेंस का जो दूसरा पार्ट है वह है डब्ल्यू एच वर्ड क्वेश्चन। जी हाँ दोस्तों, डब्ल्यू एच वर्ड्स क्वेश्चन, इसका स्ट्रक्चर है W H word plus had plus subject plus not plus been plus before plus object और complement plus since oblique for plus time indicator word plus extra और लास्ट में question mark, sign of interrogation या नॉट ऑफ इंट्रोगेशन। तो यह इसका स्ट्रक्चर था। अब इसके एग्जाम्पल की तरफ बढ़ते हैं। इसमें दोनों में जो नॉट है ये नॉट कंपलसरी नहीं है। अगर निगेटिव सेंस आ रहा है तो इन स्ट्रक्चरों में, इन सेंटेंसेजों में नॉट का यूज करेंगे, परंतु यदि निगेटिव सेंस नहीं आ रहा है तो नॉट का यूज नहीं करेंगे। अब हम लोग फिर आगे बढ़ते हैं इसके एग्जाम्पल की तरफ। इसका एग्जाम्पल है why had Ram been playing since morning, Ram सुबह से क्यों खेलता आ रहा था या राम सुबह से क्यों खेल रहा था। दूसरा एग्जाम्पल है what had she been writing for two hours, वह दो घंटों से क्या लिखती आ रही थी या वह दो घंटों से क्या लिख रही थी। लास्ट एग्जाम्पल है how had he not singing, why why sorry how had he been singing since afternoon, वह दोपहर से कैसे गाते आ रहा था, वह दोपहर से कैसे गाते आ रहा था या वह दोपहर से कैसे गा रहा था। तो ये एग्जाम्पल थे डब्ल्यू एच वर्ड्स क्वेश्चन के। मैं ऐसा करता हूं कि आज का वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी बेनिफिशियल हुआ होगा। मैंने आज आप लोगों को past perfect, perfect continuous, progressive और Imperfect Tense के बारे में स्ट्रक्चर के साथ, एग्जाम्पल के साथ बताने का प्रयास किया। मैं आशा करता हूं कि यह वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी बेनिफिशियल हुआ होगा। मेरे संपूर्ण वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।